आदाब दोस्तों, हम में से बहुत से लोगों ने ये सुना है कि तमाम इंसानों के हुकूक हैं, जिनकी ज़मानत हमको उस जगह का आइन देता है, जिस जगह पर हम रहते हैं। मिसाल के तौर पर हिंदुस्तान में हमारे हुकूक की ज़मानत हमको हमारे आइन के ज़रिए दी गई है। हम में से कुछ लोग शायद ये भी जानते हैं कि हर बालिग की तरह बच्चों को भी हुकूक हासिल हैं, लेकिन चूँकि बच्चे ख़तरों से ज़्यादा दो चार होते हैं, इसलिए बच्चों को हुकूक दिलाने की ज़िम्मेदारी और उसको यकीनी बनाना हर बालिग आदमी पर आयद होती है। मुतअद्दिद बैनुल अक़वामी कन्वेंशंस जैसे बच्चों के हुकूक पर अक़वाम मुत्तहिदा कन्वेंशन और कौमी कवानीन, प्रोग्राम और हिंदुस्तानी पॉलिसियाँ हर बच्चे के उन हुकूक की ज़मानत देती हैं। जब ये हुकूक फ़राहम नहीं किए जाते हैं तो क्या होता है? जब किसी के हक़ को छीन लिया जाता है या उसकी ख़िलाफ़ वर्जी होती है तो उसे ज़्यादती कहते हैं। लिहाजा ज़्यादती हुकूक की ख़िलाफ़ वर्जी है और जब मुतासरा कोई बच्चा होता है तो उसे बच्चों से ज़्यादती के तौर पर तस्लीम किया जाता है। आज हम इस गुफ्तगू में मुख्तलिफ़ किस्म की ज़्यादतियों को समझने की कोशिश करेंगे कि हमें उसे कैसे समझना चाहिए और ज़्यादती से बचने के लिए कानूनी फ्रेमवर्क क्या है। बच्चों के हुकूक, जिसे हिंदुस्तान में कवानीन, पॉलिसियाँ और प्रोग्रामों के ज़रिए ज़मानत दी जाती हैं, वो बका, तहफ़्फ़ुज़, तरक्की और हिस्सा लेने के हुकूक हैं। जब भी बच्चे के उन हुकूक में से एक की ख़िलाफ़ वर्जी होती है तो उसे ज़्यादती कहते हैं। मिसाल के तौर पर चौदह साल से कम उम्र का हर बच्चा मुफ़्त और लाजमी तालीम हासिल करने का हकदार है, जिसे बच्चों की मुफ़्त और लाजमी तालीम यानी आर टी ई एक्ट 2009 के तहत मज़ीद यकीनी बनाया गया है। ताहम अगर बच्चे इससे फ़ायदा नहीं उठा सकते तो इसका मतलब ये है कि इसके लिए कोई निज़ाम मौजूद नहीं है जो इस बात को यकीनी बनाए कि बच्चे स्कूल छोड़ तो नहीं दिए हैं, या अगर वो स्कूल और तालीम हासिल करने के बजाय जबरी मुलाज़मत या शादी करने पर मजबूर किए जा रहे हैं तो इसका मतलब ये है कि उनके हुकूक की पामाली की जा रही है और ये एक तरह की ज़्यादती है। स्कूल एक ऐसी जगह है जहाँ बच्चा बहुत सारा वक्त गुजारता है। एक उस्ताद होने की हैसियत से उस दौरान हम बनिस्बत उनके घर वालों के बच्चों के साथ ज़्यादा वक्त सर्व करते हैं, इसलिए हमें उनके किरदार पर गौर करना चाहिए कि बच्चों के साथ होने वाली ज़्यादती के अक़साम को जानना और समझना ज़रूरी है।
ताकि हम उसका जल्द से जल्द इज़ाला कर सकें और बच्चों को मज़ीद तकलीफ़ और सदमे से बचा सकें। यहाँ ये भी समझना ज़रूरी है कि किसी भी किस्म की ज़्यादती का नतीजा दीगर अक़साम में भी सामने आ सकता है, चाहे वो इरादा किया हो या नहीं किया हो। जैसे नज़्म ज़ब्त कायम करने के लिए लगाया गया एक तमाचा जज्बाती ज़्यादती का सबब बन सकता है, जिसके निशानात इतने दिखाई नहीं देते। जिस्मानी ज़्यादती, जज्बाती ज़्यादती और नज़रअंदाज किए जाने के साथ बच्चों को तरह तरह की ज़्यादतियों का सामना करना पड़ता है। मिसाल के तौर पर जिस्मानी ज़्यादती में बच्चे पर किए जाने वाले वो आमाल शामिल हैं जो हाथ से हों या किसी और चीज़ का इस्तेमाल करके जिससे तकलीफ़ या चोट लगती हो। उन आमाल में किसी बच्चे को नोचना, छुरा मारना, जलाना, झिझोड़ना, मारना, थप्पड़ मारना, कानों को मरोड़ना वगैरह शामिल हैं। जिस्मानी ज़्यादती के आसार बच्चे के जिस्म पर देखे जा सकते हैं, जैसे ज़ख्म, चोट, जलने, हड्डियों का टूटना और पट्ठों में सूजन वगैरह। ये सब कुछ ऐसी अलामात हो सकती हैं जिनके साथ ज़्यादती की निशानदही की जा सकती है। दूसरी तरफ जज्बाती ज़्यादती से मुराद बालिग अफराद या हम उम्र बच्चों के उस सलूक से है जो बच्चे की खुद शनासी या जज्बाती नशोनुमा पर मनफी असर डालते हैं। ज़हानत या किसी और सरगर्मी के लिहाज से बच्चे पर तनकीद करना या किसी दूसरे बच्चे के साथ उसका मुवाज़ना करना, बच्चे को धमकी देना या बच्चे की ज़ाहिरी शक्ल पर तबसरे करना। बच्चे की सिन्फ़ या बच्चे की ज़ात पर रिवाज और मुआशरे जज्बाती ज़्यादती का सबब बन सकते हैं। जज्बाती तौर पर बदसलूकी की कोई वाज़ेह जिस्मानी अलामतें मौजूद नहीं हैं, लिहाजा बाज़ औक़ात ये शनाख्त करना मुश्किल होता है, ताहम उससे बच्चे पर बहुत गहरा असर पड़ता है, जिसके नतीजे में बच्चों के रवैये में अचानक तब्दीलियाँ आनी शुरू हो जाती हैं, जो जज्बाती ज़्यादतियों की निशानदही करने वाला इशारा है। इसका नतीजा अफसुर्दगी, नींद में खलल, बिस्तर गीला होना, गैर मुतनासिब जारहियत का नतीजा भी निकल सकता है। गफलत बरतने या नज़रअंदाज करने से मुराद बच्चे की बुनियादी ज़रूरियात का पूरा ना होना है। लापरवाही जिस्मानी हो सकती है, जैसे एक वक्त में घंटों वालदैन की निगरानी के बग़ैर बच्चे को छोड़ना या खाना मुहैया न कराना।
तिब्बी मदद, जैसे आपके बच्चे की तिब्बी देखभाल ना करना जिसकी उसे ज़रूरत हो। तालीमी, जैसे आपके बच्चे को ख़ुसूसी तालीम की ज़रूरत है, लेकिन इसके बावजूद तालीम ना देना या नज़रअंदाज करना। ये जज्बाती भी हो सकता है, जैसे उस वक्त बच्चे को जज्बाती मदद फ़राहम नहीं करना जब वो किसी वजह से एहसास कमतरी का सामना कर रहा हो। लापरवाही का बच्चे के सिन्फ़ से भी ताल्लुक़ हो सकता है। ये बात हमें जहन में रखनी होगी। मिसाल के तौर पर एक ही ख़ानदान में अपने भाई के मुकाबले में लड़की के साथ बहुत मुख्तलिफ़ सलूक किया जा सकता है और उसका नतीजा बच्चे पर बहुत ज़्यादा पड़ सकता है। लिहाजा हमने जिस्मानी, जज्बाती, ज़्यादती और नज़रअंदाज करने के बारे में बात की है। जब कोई शख्स अपने मनसब की ताकत या अख्तियार का नाजायज़ इस्तेमाल करता है और अपनी जिनसी तस्कीन के लिए बच्चे के साथ कोई फ़ेल करता है तो उसे जिनसी ज़्यादती या जिनसी इस्तेहसाल कहा जाता है, जो ज़्यादती की आखिरी शक्ल है, जिस पर हम आज बहस कर रहे हैं। दूसरे अल्फाज में, जिनसी इस्तेहसाल में बच्चे के साथ किसी भी तरह का सलूक शामिल होता है, जिसकी वजह मुजरिम का जिनसी मुहर्रिक होता है। यह गलत फहमी अक्सर पाई जाती है कि जिनसी ज़्यादती हमेशा तशद्दुद आमेज़ होती है, जिसमें दर्द और हमला शामिल होता है। ताहम ये बच्चों के साथ गैर मुनासिब जिनसी गुफ्तगू करने और उनको जिनसी मशमूलात दिखाने से लेकर बच्ची के साथ इस्मत दरी और हमला करने तक कई तरह के हो सकते हैं। इस तरह बच्चों के साथ जिनसी ज़्यादती में राबता और गैर राबता ज़्यादती दोनों शामिल हैं और इसमें छूना यानी टच शामिल हो भी सकता है और नहीं भी। मिसाल के तौर पर गैर राबता ज़्यादती में किसी भी बच्चे के साथ सामने किसी भी तरह की जिनसी सरगर्मी में मुलव्विस होना शामिल है। इसमें फ़हश मवाद देखना और बच्चों को फ़हश मवाद दिखाना दोनों शामिल है। ऑनलाइन ज़्यादती यानी गैर राबता ज़्यादती की एक और शक्ल है, जहां आप चैट रूम में बच्चे को ऑनलाइन मिलते हैं या दूसरी सूरत में नामुनासिब जिनसी गुफ्तगू में मुलव्विस होते हैं। इसमें बच्चों की जिनसी तस्वीर लेना, डाउनलोड करना, देखना या तकसीम करना शामिल हो सकता है। राब्ते की ज़्यादती में भी बहुत सारी किस्में होती हैं, जैसे बोसा लेना, मोहब्बत, प्यार से छूना, किसी बच्चे को जिनसी हरकतें करने की तरगीब देना, किसी बच्चे का नामुनासिब जिन्स छूना, चाहे वो लिबास पहना हो या नहीं पहना हो। अलावा अज़ीं इसमें जिनसी ताल्लुकात, इस्मत दरी और ज़्यादती तो शामिल हैं ही।
दोस्तों, ये समझना बहुत ज़रूरी है कि बच्चों के साथ जिनसी ज़्यादती सिनफ़ी तौर पर गैर जानिबदार है। लड़के और लड़कियाँ दोनों ही जिनसी इस्तेहसाल का शिकार हो सकते हैं, लेकिन लड़कियों के साथ ज़्यादती की इत्तला ज़्यादा मिलती है। दूसरी अहम चीज़ जिसको समझना है, वो ये है कि ज़्यादती करने वाले अक्सर वो होते हैं जिनको बच्चा जानता है और एतमाद करता है। बच्चे अक्सर जिनसी इस्तेहसाल के बारे में बात नहीं करते हैं, क्योंकि वो ये समझते हैं कि ये उनकी गलती है या उन्हें उनके साथ ज़्यादती करने वाले ने ये समझाया होता है कि ये नॉर्मल है और एक ख़ास राज है, या ऐसा भी हो सकता है कि बच्चों को उन ज़्यादती करने वालों की तरफ़ से रिश्वत या धमकी दी गई हो, या कहा गया हो कि उनका कोई यकीन नहीं करेगा, या बहुत सारी किस्म की धमकियाँ दी जा सकती हैं कि मैं आपके घर वालों को नुकसान पहुँचाऊँगा, मैं आपके वालिद को मारूँगा, आपके भाई को लेकर भागूँगा वगैरह। एक ज़्यादती करने वाला अक्सर इस बात के लिए एक लंबा अमल इस्तेमाल करता है, जिसे हम कहते हैं बच्चे को ज़्यादती के लिए तैयार करना। लिहाजा एक बच्चा जो बहुत शर्मीला है, ज़्यादती करने वाला बच्चे को जानने की कोशिश करता है। एक बार जब बच्चा तैयार करने के सारे अमल में फंस जाता है तो उससे बच्चा कमज़ोर हो जाता है और वो बच्चे को ज़्यादती का इंकशाफ न करने की तरफ़ रागिब कर लेता है, क्योंकि उसकी शुरुआत उसके एतमाद में आ जाने से या मोहब्बत से होती है। बच्चों के साथ जिनसी ज़्यादतियों का पता लगाना आसान नहीं है, लेकिन कुछ इंतबाही इशारे ज़रूर हैं जिनकी मदद से बच्चों को रुक कर सवालिया अंदाज में देखना चाहिए। जब हम उन इशारों को देखें तो हमें फ़ौरन बच्चे से बात शुरू कर देनी चाहिए और अगर उसकी ज़िंदगी में कोई परेशानी है तो उसे हल करने में उसकी मदद करनी चाहिए। क्लास में उस बच्चे की नाकिस हाज़िरी जो बाकायदगी से मौजूद हुआ करता था, बर्ताव में रूनुमा होने वाली अचानक तब्दीलियाँ, बच्चे का गुस्सा होना, तन्हाई पसंद होना या वो मुखालिफ जिन्स के साथ ज़्यादा वक्त गुजारना शुरू कर सकता है। किसी बच्चे को नींद में दुश्वारी हो सकती है, मुख्तलिफ़ किस्म के ख़्वाब आते हैं या बिस्तर गीला करना शुरू कर देते हैं। किसी फ़र्द के लिए अचानक पसंद और नापसंदीदगी, खिलौने, तहाइफ़ की अचानक फ़राहमी, बच्चे का अपनी ज़ात पर ज़्यादा तवज्जो देना या किसी चीज़ पर बिल्कुल भी तवज्जो न देना, निजी हिस्सों में चोटों के साथ ही अचानक किसी तब्दीली का रूनुमा होना, मतली जैसी जिस्मानी अलामात, चलने में दुश्वारी भी दूसरे इशारे हो सकते हैं। अगर बच्चे में मुंदरजा बाला इशारे देखे जाएँ तो असातिज़ा या कुनबे के अहल ख़ाना के लिए लाज़मी हो जाता है कि वो बच्चे से बात करें और मालूम करें कि क्या हो रहा है।
हम अक्सर बाज़ अकायद की वजह से बच्चों से होने वाली ज़्यादतियों को रोकने या उसका जवाब देने में नाकाम रहते हैं। मिसाल के तौर पर यह अकीदा है कि बच्चों में जिनसी ज़्यादती सिर्फ़ लड़कियों के साथ होती है। मेरे दोस्तों, सिन्फ़ का ज़्यादती के साथ बहुत कम ताल्लुक़ है। 2007 में ख़वातीन और बच्चों की तरक्की की वज़ारत के ज़रिए हिंदुस्तान में बच्चों के साथ ज़्यादती पर तहकीक के मुताबिक मालूम हुआ है कि बावन आशारिया चौरानवे फ़ीसद से ज़्यादा बच्चों ने जो लड़के थे जिनसी ज़्यादती की एक या एक से ज़्यादा अकसाम का सामना करने की इत्तला दी थी। एक और आम अकीदा है कि आम तौर पर बच्चों के साथ जिनसी ज़्यादतियों को रोका नहीं जा सकता। यकीनन ये हो सकता है, उसको ज़्यादा से ज़्यादा आगाही, कानून के मुनासिब नफाज और हर स्टेक होल्डर की फ़आल शिरकत के साथ रोका जा सकता है। दोस्तों, हम सब बच्चों की हिफाजत के ज़िम्मेदार हैं। हम इस बात पर भी यकीन रखते हैं कि ये ज़्यादतियाँ रात के अंधेरे या तन्हाई की जगहों पर किसी अजनबी के ज़रिए होती हैं, लेकिन सी एस ए किसी भी जगह हो सकता है। इसी बात की वजाहत सी एस ए के तहत 1098 दर्ज मुकदमात से भी होती है। ये ख़याल किया जाता है कि आम तौर पर सी एस ए उन बच्चों के साथ होता है जो सलूक में इश्तिआल अंगेज़ होते हैं, जिनकी उम्र ज़्यादा होती है, या ये भी ख़याल किया जाता है कि ऐसा तालीम याफ्ता ख़ानदानों में शाज़ नादिर ही होता है। इस बात का कोई सबूत नहीं है कि समाजी व इक़्तिसादी हैसियत, नस्ल या तालीमी सतह को जिनसी इस्तेसाल से जोड़ता है। बच्चों के साथ जिनसी ज़्यादती पूरे मुल्क में हर मुआशरे के हर मोहल्ले और स्कूल में होती है। लिहाजा ये एक और दास्तान है कि ये सिर्फ़ कुछ लोगों के साथ होता है। असल में दोस्तों, ये किसी भी बच्चे के साथ कहीं भी हो सकता है। वज़ारत बराए ख़वातीन और बच्चों की तरक्की की रिपोर्ट 2007 के मुताबिक, जिसका ज़िक्र मैंने इससे पहले किया था, जवाब देने वाले तकरीबन 22 फ़ीसद बच्चों को शदीद तौर पर जिनसी ज़्यादती का सामना करना पड़ा और जिन वाक़यात की इत्तला मिली उनमें 50 फ़ीसद ने दावा किया कि वो ज़्यादती करने वाले कसूरवारों को जानते हैं। ये वाकई चौंकाने वाली बात है है ना? इसका मतलब है कि ज़्यादती करने वाला कोई भी हो सकता है, बाप, चचा, बस ड्राइवर, क्लीनर, पड़ोसी, कोई भी। इस रिपोर्ट के मुताबिक हिंदुस्तान में तिरपन फ़ीसद से ज़्यादा बच्चों ने उन ज़्यादतियों की एक या एक से ज़्यादा शक्लों की इत्तला दी, जिसमें तिरपन फ़ीसद लड़कों और सैंतालीस फ़ीसद लड़कियों की शमूलियत थी। इस रिपोर्ट के ज़रिए ये बात साबित हो जाती है कि दोनों यानी लड़के और लड़कियाँ उतने ही ख़तरे से दो चार हैं।
हिंदुस्तानी कानूनी पॉलिसी और प्रोग्राम का फ्रेमवर्क हर तरह की ज़्यादतियों से निपटने के लिए मुख्तलिफ़ दफ़ात फ़राहम करता है। लिहाजा जैसा कि मैंने शुरू ही में कहा था कि ऐसा नहीं है कि कोई उम्मीद बाकी नहीं रही। उम्मीद है हमारा आइन बुनियादी हुकूक़ को यकीनी बनाता है। ये बच्चों को स्मगलिंग से, जबरी मशक्क़त से और मादी और अखलाकी दस्तबरदारी करने से बचाता है। बच्चों के लिए कौमी पॉलिसी, बच्चों की शादी, चाइल्ड लेबर और नौउम्र इंसाफ यानी बच्चों की देखभाल और तहफ़्फ़ुज़ जैसे एक्ट 2015 और जिनसी इस्तेसाल से बच्चों की हिफाजत एक्ट 2012 ज़्यादती से हिफाजत के लिए एक बहुत मज़बूत फ्रेमवर्क मुहैया करता है। मेरे दोस्तों, बच्चों के साथ ज़्यादती, ख़ास तौर पर जिनसी ज़्यादती, किसी बच्चे को ज़िंदगी की उन डरावनी यादों से दो चार कर देती हैं जिसे ठीक होने में बहुत वक्त लगता है। हकीकत में कुछ असरात हमेशा के लिए बाकी रह जाते हैं। जैसा कि मैंने पहले भी कहा है, मैं अब दोबारा कह रहा हूँ कि ये सिर्फ़ पुलिस की ज़िम्मेदारी नहीं है, रियासत की ज़िम्मेदारी नहीं है, वालदैन की ज़िम्मेदारी नहीं है, ये बच्चे की ज़िम्मेदारी नहीं है। हकीकत में ये हमारी इज्तिमाई ज़िम्मेदारी है। बशमूल असातिज़ा ये यकीनी बनाना कि बच्चा महफूज रहे। मैं आपको एक सोच के साथ यहाँ छोड़ दूँगा, एक ऐसी सोच जो हम में से बहुत से लोगों को रातों को जागने पर मजबूर कर देगी। गुज़िश्ता तीन सालों में child line one zero nine eight service में बच्चों से जिनसी ज़्यादती के बीस हज़ार से ज़्यादा वाक़यात रिपोर्ट हुए हैं और उन रिपोर्ट शुदा वाक़यात में इकहत्तर फ़ीसद ज़्यादतियों के शिकार बच्चे ही हैं। अपने बच्चे को महफूज रखें। शुक्रिया।